नमस्कार दोस्तों मैं हूँ पूर्वी शुक्ला और आप देख रही हैं बोल्ट स्काई दादी नाने और बड़े बुजर्गों से न जाने स्किन से जुड़ी आपको कितने ही नुस्के मिले होंगे बिना उसकी सचाई का पता लगाए हम उन पर यकीन कर लेते हैं और दूसरों को भी वो सलहा देने लगते हैं लेगिन अब वक्त आ चुका है कि हम बिना जाज परताल किये गलत सूचना किसी को ना दे अब इस वीडियो में हम आपको त्वचा से जुड़ी प्रचलित और सुनी-सुनाई अफ़ाहों की सच्चाई बताने जा रहे हैं अब से अगली बार से ये ऐसी कोई अफ़ाहा या गलत सूचना आपकी नजर में आए तो आप ना सर्फ उसे ठीक करें बलकि किसी और को अपनी स्किन खराब करने से भी बचाएं ये कई बार लोगों से सुना है कि रूजाना या ज्यादा मेकप करने से चहरा खराब हो जाता है और पिंपल्स भी हो जाते हैं बहराल ये पूर्ण रूप से एक अफ़ाह मात्र है हाँ अगर आप गलत प्रोड़क्ट का इस्तमाल करेंगी तो त्वचा से संबंधित परिशानिया हो सकती हैं लेकिन यदि आप सही प्रोड़क्ट का इस्तमाल करती हैं तो आपकी स्किन को किसी तरह का कोई नुकसान नह होगा इसलिए अपसे आप जो भी ब्यूटी प्रोड़क्ट खरी दे तब ध्यान रखें कि वो आपकी स्किन को सूट करता हो हर बार ऐसा नहीं होता कि एज़ स्पॉर्ट उम्र बढ़ने की वजह से ही नजर आए ना ही चेहरे पर पढ़ने वाली जायू का इसे रिश्ता है चेहरे या हातों की तवचा पर ये पढ़ने वाले निशान बिना किसी प्रोडेक्शन या इस्तमाल किये सूरज की रोश्णी से ज़्यादा संपर्क में आने से भी हो सकता है स्किन के खराब होने की सबसे बड़ी वज़ा सूरी की खतरना किरने हैं चेहरा बार बार धोने से आकने हो जाते हैं ये अफ़ा तो आप कई बार सुन चुके होंगे हमारी तवचा जरूरी तेल उत्पन करती है जो स्किन के लिए जरूरी है बार बार चेहरा धो लेने से ये जरूरी ओयल भी धुल जाता है और इससे तवचा रूखी हो जाती है किन होने की पीछे जनेटिक कारण होते हैं और फिर ऐसी स्थिती में सिर्फ पानी समस्या को नहीं संभाल पाता ऐसे में आपको अपनी तवचा को स्वस्त रखने के लिए लोशन की मदद लेनी पड़ती है बादलों की वजह से सूरज निजर नहीं आ रहा है तो इसका मतलब कि बिल्कुल नहीं है कि आप संस्क्रीन ना लगाएं अगर धूब नहीं है फिर भी उसकी किरिने आपकी तवचा को टैन करके बेजान बना सकती हैं मौसम चाहे जैसा भी हो घर से बाहर निकलते वक्त संस्क्रीन जरूर लगाएं इस वीडियो में फिलहाल इतना ही हम लोटेंगे ऐसे ही रोचक जानकारियों के साथ तब तक के लिए जड़े रहें बोल्ट स्काइ से